आल्राइट लूड़ाइज़ाइज जेंद्लमेंट, आज वीडियो में हम बात करेंगे कि यो डाइवर्च के ग्राउंड्स होते हैं, जो क्या हो सकते हैं? बिल्कुल डाइवर्च के ग्राउंड्स वूटे हैं, ताकि आपको अच्छे सब्सम्ज़ में आए एक होता है कि जो section 13 है ना उसमें कुछ grounds दे रखिया है जैसे कि credit reality तो question यही आता है कि हम उनी grounds पे divorce ले सकते हैं अगर कोई हमारे personal जो हम किसी चीज को भी बना के हम divorce ले सकते हैं तो answer of this question is yes आप किसी भी ground पे divorce ले सकते हो लेकिन जो सरत है वो क्या-क्या है वो सुन लो जो ground है वो sufficient होना चाहिए अभी आपको कुछ example दोंगा अभी वेट करो और जो button of proof है वो आपके उपर होगा ठीक है यानि कि जो section 13 में दिये हुए ना कुछ grounds religious change करना जो आप पढ़ते आयो है सुनते आयो अभी तक जो वीडियो में तो जरूर नहीं है कि आप उसी ground पे आपको मतलब उनसे आप बाउंड नहीं हो आपको अलग से भी जैसे कि मान लोग कोई personal problem है कुछ भी अभी मैं आपको example तो उसके ground पे भी आप divorce case file कर सकते हो अब condition यह है जो burden of proof है वो आपके ऊपर लाई होगा second जो discretion power ने कोट की उस पर depend करता है कि वो जो ground है वो accept करता है या नहीं let me give you example एक क्या था केरला में case था ठीक है तो उसमें क्या था wife थी नहीं जो थोड़ी परिसान थी अपने husband से क्यों उसको ना मतलब यह होता है उसको unnatural sex करने की आदत थी अपने wife के साथ तो wife ने इसको ground बनाया कि भई मेरे को इसके साथ नहीं रहना है क्योंकि यह unnatural sex करता है और तो court ने अपनी discretionary power use करके ठीक है उसको accept किया और फिर बाद में husband ने भी accept कर लिया कि हां भई मैंने ऐसा किया है और तो इस चीज मतलब होने की बहुत आदत होती है कि एक time period से भी extra समय तो इस चीज़ को भी आप मतलब ground बना सकते हैं और हो गए बहुत सारे हो गए जैसे कि मालो बस यह की relevant होना जी है अब यह निया कि मालो wife मतलब husband बोले कि wife मेरा खर्चा करवाती है तो इस ground में में को divorce चाहिए यह नहीं आफेर लड़के के साथ हो गया एक मालो उसकी जो wife है वो किसी की wife है मालो तो वो कुछ वो हो जाती है यानि कि lesbian निकलती है lesbian समझते है कि जो girls होती है उसको girls से ही attraction हो जाता है तो इस मतलब अजीब है हलाकि उसमें दिया नहीं है जो section 13 पड़ोगे उसमें नहीं है तो भी हो सकते है मालो आपकी wife है उसको किसी transgender से वो हो जाता है थीए लव हो जाता है तो उस चक्र में उसको भी आप ground बना सकते हो मतलब मक होते तो यह अजीव सही है बस यह कि आप की आप ग्राउंड उलग भी बना सकते हो बस यह की वो रिलिवेंट होना च्छिए है और जो बिडरन अफ प्रूवब वो आपके उपर लाई होना च्छिए है तो वो रिजाक्ट हो जाए गी क्योंकि बड़न आफ प्रूफ आपके उपर आपको प्रूब भी करना पड़ेगा सब्सक्राइब आपने केस लगाया कि मेरी वाइफ किसी और के साथ लेस्बियन में है या फिर कुछ तो और वो एकसप्ट कर लेती है आपको मिल जाएगा टाइबरस तो कहने का तात्त पर रही है आप किसी भी ग्राउंड को बना सकते हो जो आपको लगे जो आपके साथ बीतरा हो आप कर सकते हो वो डिपैंड करता है कोट की दिस्क्रिशनरी पावर के उपर कि वो उसको एकसप्ट करता है या नहीं और उसको बैडन ओफ प्रूफ आपके उपर लाई करता है आप अपनी तरफ से भी कर सकते हो और अगर आपने हमारी जो डाइवर्स ना लेने वाली पार्ट्स वाली वीडियो नहीं देखिए तो आप उनको देख लो काफी अची है तो आपको क्या पता विचारी बिलते हैं तो मतलो ले सकते हैं अगर आपकी कोई परसुनल क्यारी ह अगर आधिया है इसी दिगाडिग तो आप हमें इंस्टाग्राम की आईडी पर हमें हमें kontraX कर सकते हों. इंस्टाग्राम की जो आइडिया वो गरीब अख़वर के नाम जए है आप लिखोगे ना वो तो उसमें एक ही अकाउंट है गरीब अख़वर के नाम से होगे सायो इस ग्रियर चिल मैं